दोस्तों, अगर आप पीएम किसान योजना के लाभार्थी हैं तो आपको पता होगा कि 27 फरवरी को तेरहवीं किस्त रिलीज़ कर दी गई है, किंतु लाखों किसान ऐसे हैं जिनको कि तेरहवीं किस्त नहीं मिली है और उसका कारण ये है कि बैंक जो उनकी होती है डीबीटी से लिंक नहीं है, aadhar card और Npci जो होता है वो लिंक नहीं है, जिसकी वजह से उनको तेरहवीं किस्त नहीं मिल पाई है। तो आज मैं आपको ऑनलाइन तरीका बताने वाला हूँ कैसे आप कर सकते हैं डीबीटी। अगर आप चाहें तो बैंक जाके भी लिंक करवा सकते हैं और अगर नहीं जाना चाह रहे हैं किसी कारण से तो मैं आपको कुछ बैंकों के नाम बताऊंगा जिनको कि आप ऑनलाइन घर बैठे ही उनको Npci से लिंक कर सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त RAMRAJ और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके कमेंट करिएगा, बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको पीएम किसान की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, P M Kisan dot G O V dot in, इस वेबसाइट पर आ जाना है आपको। और उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको पहले बेनिफिशरी स्टेटस चेक कर लेना है। अगर आपकी किस्त नहीं आई है तो कि प्रॉब्लम क्या है तो उसको चेक कर लेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, जो आप सिलेक्ट करेंगे मोबाइल नंबर पर सिलेक्ट है तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल देंगे, कैप्चा डाल के गेट डाटा पर क्लिक करेंगे तो स्टेटस शो हो जाएगा। ये देख सकते हैं, ये मैंने बेनिफिशरी स्टेटस ओपन किया हुआ है। अब यहाँ पर देख सकते हैं बाकी सब कुछ सही है, इसमें किस्त भी तेरहवीं आ गई है। पर जिन किसानों में कुछ प्रॉब्लम है रजिस्ट्रेशन में, जैसे कि आप देख सकते हैं ई के वाई सी यस होना चाहिए और आधार डेमो ऑथेंटिकेशन सक्सेस होना चाहिए, एलिजिबिलिटी यस होना चाहिए और पेमेंट मोड आधार होना चाहिए। और सबसे मेन कारण जिसकी वजह से पैसा रुका है लाखों किसानों का वो है, देख सकते हैं लिखा हुआ है farmer record has been accepted by P F M S bank, ये चीज़। तो यहाँ पर बहुत सारे किसान भाइयों का रिजेक्ट आ रहा है और रिजेक्ट का जो कारण बताया जा रहा है वो कारण लिख के जो आ रहा है वो कुछ किसानों के इसमें बैंक कारण हो रहा है कि बैंक की तरफ से रिजेक्ट हो गया है और कुछ किसानों का लिख के आ रहा है कि U I D A I की तरफ से रिजेक्ट हो गया है, यानी कि आधार की तरफ से रिजेक्ट हो गया है, Npci link नहीं हो पाया है उनके आधार में, जिसकी वजह से रिजेक्ट हो गया है और उनको तेरहवीं किस्त नहीं मिली है। और ये लैंड सीडिंग यस है तो इसको यस होना चाहिए। तो ये सब चीज़ें चेक कर लेनी है। और आज मैं स्पेशली बात कर रहा हूँ पी एफ एम एस के बारे में, तो ये एक्सेप्ट होना चाहिए। अगर ये रिजेक्ट है तो फिर आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो इसको एक्सेप्ट कैसे कर सक करवा सकते हैं वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो उसके लिए दो तरीके हैं, एक तो ऑनलाइन तरीके से भी कर सकते हैं और दूसरा ऑफलाइन तरीके से कर सकते हैं। तो ऑनलाइन में कुछ बैंकें ही हैं जिनका कि आप कर सकते हैं, और ऑफलाइन में भी आप किसी भी बैंक में जाके वहाँ पे फिजिकल एक फॉर्म आता है उसका, वो आप बैंक जाएंगे तो बैंक में मिल जाएगा, उसको फिल करके और अपना डॉक्यूमेंट के साथ में जमा कर देना है। तो वहाँ से आपका dbt link हो जाएगा और फिर जो है आपको किस्त मिलने लगेगी। अगर आपकी बैंक दूर है या फिर वहाँ जा रहे हैं और काम नहीं हो रहा है तो मैं आपको कुछ बैंकों के नाम बता रहा हूँ जिनमें कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे अपने मोबाइल से ही उसमें dbt link कर सकते हैं और उसके बाद आपको पूरा लाभ मिलने लगेगा, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो मैं नाम बता देता हूँ उन बैंकों का जिनमें कि आप घर बैठे मोबाइल से अपना dbt link कर सकते हैं, जिसमें कि आपने पेटीएम पेमेंट बैंक का नाम ज़रूर सुना होगा, क्योंकि पेटीएम तो अधिकतर लोग यूज़ करते ही हैं और उसका ही एक खाता होता है पेटीएम पेमेंट बैंक, खुद की बैंक है उसकी। तो अगर इसमें आपका अकाउंट खुला हुआ है तो यहाँ पे आपको dbt link करने का ऑप्शन मिलता है, जहाँ से आप मैन्युअली अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन तरीके से कर सकते हैं, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। अपना बैंक जब लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे डीबीटी का ऑप्शन होता है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, वहाँ से जाके ओटीपी के माध्यम से, आधार ओटीपी से उसको वेरीफाई कर लेंगे और उसके बाद पाँच से सात दिन के अंदर में dbt link हो जाएगा और उसके बाद फिर आपका पैसा उसमें आने लगेगा। और दूसरी बैंक है एयरटेल पेमेंट बैंक का भी नाम आपने ज़रूर सुना होगा। एयरटेल पेमेंट बैंक में आपका खाता है तो उसमें भी आप मोबाइल से ही ऑनलाइन तरीके से dbt link कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ बैंकें और भी हैं, जैसे कि शायद पीएनबी में भी है और भी कुछ इस तरह की बैंकें हैं जिनमें कि ऑनलाइन भी dbt link हो जाता है। तो आप देख सकते हैं आपका खाता किस बैंक में है। अभी जो मैंने दो बैंकें बताई हैं, पेटीएम पेमेंट बैंक और एयरटेल पेमेंट बैंक, अगर इनमें खाता है तो इनमें आप अपने मोबाइल से ही कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी और बैंक में आपका खाता है तो आप बैंक भी जाके करवा सकते हैं, या फिर अगर उस वहाँ पे नहीं हो पा रहा है तो आप पोस्ट ऑफिस की बैंक में अगर खाता खुलवाते हैं पोस्ट ऑफिस में, तो वहाँ पर भी जो है डीबीटी तुरंत लिंक हो जाता है और उसके बाद फिर आपका पैसा वहाँ पे जाने लगेगा। ये सरकार ने भी कुछ दिनों पहले नोटिस जारी किया था कि आप पोस्ट ऑफिस में अपना अकाउंट खुला के डीबीटी से लिंक करवा सकते हैं। तो ये तो बात हो गई कि dbt link करवाना कैसे है। और उसके बाद में अब आपको ये भी एक बार देखना ज़रूरी है कि आपका लिंक है या फिर नहीं है। जैसे कि कभी-कभी होता है कि लिंक है लेकिन इनएक्टिव है, तो उसको आपको चेक कर लेना है। अपना एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पर टाइप करते हैं आधार मैपिंग, ये आधार मैपिंग, इस पर क्लिक करेंगे और देख सकते हैं check Aadhaar bank linking status, सबसे ऊपर वाली वेबसाइट है, इसी पर क्लिक कर देंगे। ये देख सकते हैं आधार की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गई है, check Aadhaar bank seeding status. अब यहाँ पर आपको आधार नंबर डाल देना है और कैप्चा डाल के सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे, ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद में आपके आधार से जो भी बैंक लिंक होगी उस बैंक का नाम आ जाएगा, अकाउंट नंबर आ जाएगा और स्टेटस एक्टिव लिख के आ जाएगा। अगर इनएक्टिव होगा तो भी आपको पैसा नहीं आएगा, तो वहाँ पे एक्टिव होना ज़रूरी है। और अगर ऐसे एक्टिव नहीं हो रहा है तो सबसे बेस्ट तरीका आपके लिए यही है कि दूसरा या तो आप अकाउंट खुलवा सकते हैं और या फिर पेटीएम या फिर एयरटेल पेमेंट बैंक में अगर अकाउंट है तो वहाँ से आप जब बैंक चेंज करते हैं Npci के लिए तो फिर जो है ऑटोमेटिक वो एक्टिव हो जाता है। तो इस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकते हैं और उसके बाद फिर आपका पैसा आपके अकाउंट में आने लगेगा। तो आशा करते हैं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। इस चैनल पर मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।